आज मैं फिर से आप सबके साथ एक snacks की रेसिपी लेके आई हूँ, वो भी ऐसी जो बहुत ही कम ऑयल या घी में बनकर तैयार हो जाता है और मज़ेदार तो ये है ही। हे गाइस, cook amazing में आप सभी का स्वागत है। आज आप सबके साथ एक बहुत ही डिलीशियस सा cheesy ball बनाकर तैयार करेंगे। तो इसके लिए लिया है हमने कुछ वेजीज जो आपके पास हों, उनको बारीक चॉप करके ले लिया है और दो बॉईल किए हुए पोटैटो लिए हैं, साथ में cheese लिया है। जो भी चीज़ हो आपके पास वो ले लेना है। और हम एक बड़ी थाली या बर्तन कोई बड़ा लेंगे, उसमें डालेंगे आलू और आलू को मैश कर लेंगे अच्छे से। जब आलू अच्छे से मैश हो जाएं तो इसमें जो हमने बारीक काट के सब्जियां ली हैं वो डाल देंगे। तो मैंने तो यहाँ पर लिया है बारीक सब्जियों में कटा हुआ शिमला मिर्च, कटा हुआ टमाटर, green chilli, साथ में ऑनियन और लिया है धनिया। बस इतनी सी सब्जियां लिए हैं। आप पीस कॉर्न भी ऐड कर सकते हैं इसमें, बहुत ही डिलीशियस लगता है। और साथ में cheese भी डाल देना है आपको, जो भी चीज़ हो, स्लाइस वाला हो, प्रोसेस हो, मोज़रेला हो, जो भी हो आप वो डाल दीजिए। साथ में कुछ मसाले डालेंगे तो काली मिर्च का पाउडर, थोड़ा सा chat masala और डालेंगे हम इसमें थोड़ी सी हींग। हींग बहुत ही डाइजेशन के लिए अच्छी होती है, इसलिए टेस्ट के अकॉर्डिंग salt जाएगा, धनिया पाउडर जाएगा, थोड़ा सा chilli powder डालेंगे। अच्छे से अब इसको साफ हाथ से ही क्लीन वो मैश कर लेंगे। हाथ को पहले अच्छे से क्लीन कर लेना है, उसके बाद आपको इसको अच्छे से मैश कर लेना है, मिक्स कर लेना है। मिक्स करने के बाद आपको इसकी, इस डो की छोटी-छोटी सी गोलियां, बॉल्स बनाकर तैयार कर लेनी है। तो ये अच्छे से मिक्स हो गया है मिक्सचर। तो अब हम बहुत बड़ा साइज़ नहीं और बहुत ज़्यादा छोटा भी नहीं, एक मीडियम साइज़ जितना छोटा वाला लड्डू होता है ना, उतने उतने साइज़ के हम बॉल्स बनाकर तैयार कर लेंगे। पहले आप ये तैयारियां करके रख सकते हैं, जिससे क्या है जब आप बनाएंगे तो बहुत इजी हो जाएगा और बहुत कम टाइम में आपका नाश्ता बनकर तैयार हो जाएगा। इसे तो मैं अप्पे मोल्ड में सेकूंगी। अगर आप चाहो तो एयर फ्रायर में भी इसको फ्राई कर सकते हैं, अदरवाइज़ आप इसको ऑयल में भी डीप फ्राई कर सकते हैं। जैसा आप चाहते हैं वैसा आप इसको उस तरह से सेक सकते हैं। मैंने कम से कम ऑयल में या घी में सेकने का प्लान किया, इसलिए मैं इसको अप्पे मोल्ड में इसको सेकूंगी। तो इस तरह से मैंने सारी बॉल्स बनाकर तैयार कर ली हैं। अब हम नेक्स्ट स्टेप पे चलते हैं। तो हमने लिया है ब्रेड। ब्रेड आपको उतनी लेनी है जितनी आपके पास बॉल्स आलू की बनकर तैयार हुई हैं, और इनकी किनारियों को आप कट करके डिस्कार्ड कर देंगे, निकाल देंगे। किनारियों को आप जितना टाइट किनारी हो उतनी निकालिएगा, जितनी सॉफ्ट हो वो मत निकालिए, चल जाएगा। और सारी ब्रेड को आप इसी तरह से एक एक करके किनारियों को निकाल कर ले लेंगे। अभी क्या है, ब्रेड की किनारियाँ निकल गई हैं तो एक बाउल में लेना है पानी और उसमें आपको ब्रेड को डिप करना है और बहुत सॉफ्टली ये सब काम करना है। ब्रेड बहुत जल्दी टूटती है इसलिए, और हथेली के बीच में रख के इसको प्रेस करके सारा पानी एक्सक्यूज़ आउट कर देना, निकाल देना है। उसके बाद जो हमने आलू की बॉल बनाई थी ना, उसमें ब्रेड के जो हमने स्लाइस को उसमें पानी से भर के निचोड़ा था, उसमें रख के कवर करके इस तरह से एक गोल आकार देना है हमको। इस तरह से दाब दाब के देंगे तो क्या है, जितना पानी बचा हुआ भी है वो भी निकल जाएगा और एक अच्छा शेप होल्ड कर लेगा ये। और बाद में इसको एकदम गोल हाथों के बीच में घुमाकर गोल शेप दे देना है और इसी तरह से आपको ये बॉल्स भी तैयार कर लेनी है ब्रेड को कवर करके। ध्यान से देखेंगे तो आपसे एक बार में ही बन जाएगा। ये देखिए बहुत इजी है, सारी बॉल्स इसी तरह से मैंने बनाकर तैयार कर ली हैं। अब इनको सेकने के लिए चलते हैं। आप इस तरह से भी इनको रख दे सकते हैं फ्रिज में, जब आपको ज़रूरत लगे तब आप सेकिए और इन्जॉय कीजिए। तो मैं अप्पे मोल्ड को अच्छे से ग्रीस कर लेती हूँ। अब फ्लेम को बिल्कुल स्लो रखना है और अच्छे से ग्रीस करना है। और अप्पे मोल्ड में क्या है, बीच वाले जो होते हैं कॉलम, उसमें जल्दी सिक जाता है कोई भी चीज़, और क्योंकि बीच में डायरेक्ट हीट लगती है इसलिए, और साइड में जो रहता है उसमें थोड़ा देर लगता है। तो आप ऐसा कर सकते हैं कि बीच वाले को सिकने के बाद साइड में कर दीजिए, साइड वाले को बीच में, ऐसे चेंज करके आप भी सेक सकते हैं। और इनको लगभग दो मिनट तक मैंने कवर करके पकाया है। उसके बाद मैं इसको पलट रही हूँ। इसको पलट पलट कर चारों तरफ से अच्छा क्रंची होने तक आपको सेक लेना है। थोड़ा टाइम लगता है लेकिन बहुत ही डिलीशियस बनकर तैयार होता है।
जब आपको लगे कि चारों तरफ से अच्छे से सिक गया है एक एक बार, अच्छा कलर नहीं आया है और क्रंच अच्छा नहीं है, तब आप इसको थोड़ा-थोड़ा घी से चारों तरफ से ब्रश करेंगे। बहुत ज़्यादा घी नहीं लगाना है, हल्का सा घी लगा के चारों तरफ से ब्रश करते हुए इसको सेकेंगे और पलट पलट कर सेकेंगे। चारों तरफ से अच्छे से सेक जाए, क्रिस्पी हो जाए, तब हमारे अप्पे बिल्कुल, सॉरी, ये बॉल्स बनकर बिल्कुल तैयार हो जाएंगे। तो ये देखिए, आप कलर देख सकते हैं कितना अच्छा आ गया है। तो ये बिल्कुल बनकर तैयार है। इनको हम सर्व कर लेते हैं। मैंने उसे चिमटे से पकड़ा तो ये दब रहे थे, इसलिए मैंने हाथ से ही उठाया है। गरम है लेकिन एक एक करके उठाइए, उठ जाएगा। और इसको किसी भी डिप के साथ, चटनी के साथ सर्व कर सकते हैं, चाय के साथ एंजॉय कर सकते हैं। बहुत ही डिलीशियस लगते हैं, अंदर से बहुत ही चटपटे मज़ेदार चीज़ी से बॉल्स हैं। आप जैसे कटलेट बनाते हैं ना, उन्हीं का वर्जन है ये। अगर आप डीप फ्राई करेंगे तो कटलेट है, अगर आप डीप फ्राई नहीं कर रहे हैं तो ये हेल्दी भी है और बहुत ही टेस्टी है। अंदर से आप देख सकते हैं फिलिंग चीज़ी भी है और सब्जियों से लोडेड भी है, बहुत ही डिलीशियस है। अगर आपको ये रेसिपी पसंद आई है तो लाइक शेयर कीजिए। मिलती हूँ ऐसी ही amazing सी रेसिपी के साथ आपसे अगले वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय।